ओके इस वीडियो में बात करने वाले है जॉमी मी A4 के बारे में जो जॉमी मी A3 का एक यूथ सक्सेसर होने वाला है and finally जॉमी मी A4 टैना के ओपर लीख हो चुगा है and यहाँ पे न्यू अपडेट्स के एकॉर्डिंग कंसोल कर दिया गया जॉमी मी A4 इसी एर के मेडिया फिर एंड तक लांच होने वाला है मतलब इस फोन का रिलीश टेट बहुत ही सामने आ चुगा है and finally यहाँ पे जॉमी का मी A4 टैना को पर ऐसे रिफील हुआ जैसे के जॉमी मी CC11 करके जो इंडिया के अंदर रिफ प्रंडों करके आने वाला है जॉमी मी A4 और आप लोगो जैसे की पता ही होगा जॉमी का मी A3 जो इंडिया में लांच हुआ है वो चानला के अंदर लांच हुआ था जॉमी मी CC9 करके तो फाइनली कंफर्म होता है जॉमी मी A4 इंडिया के अंदर बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा इस फोन के खॉर्डिंग बहुत सारे स्पैक्स भी रिवील हुए है तो अगर आप लोग एक्साइटेड हो तो आप इस वीडियो को कंटीनियो कीजिए क्योंकि हार कम प्राइस पॉइंट पे जॉमी मी A4 इंडिया के अंदर रिलीज होने वाला है तो विदाउट एनी फॉदर दू लेट्स जुम्प इंट इंट वीडियो स्टार्ट करते हैं सब से पहले इस फोन के स्पैक्स से एंड यहां पी ऑफीशली कंफर्म कर दिया गया है कि इस फोन के अंदर मेडिया टेक कर डामेंसेटी 1200 चिपसेट मिलेगा जो एक बैस्ट चिपसेट है और रिसेंट में लांच हुआ वनप्लेज नॉट तू के अंदर अल्रेडी हम लोगों को देखने को मिल रहा और यहां पे बहुत सारे नुव फीचर्स देखने को मिलेगा और यह फोन आट अप दी बॉक्स एंडुए 12 पे रॉन करने वाला है यहां पे रिडियो राइडिंग स्पीड भी अमेजिंग मिलेगा और यह चिप यार बहुत यह अमेजिंग चिपसेट है दिस्प्ले के बारे में बात करते हैं यहां पे अल्रेडी कनफर्म इस फोन के अंदर हाई रिफ्रेस रेट दिस्प्ले मिलेगा और डिस्प्ले रियली काफी अमेजिंग होगा मतलब थोड़ा सा कर्प टाइप कर डिस्प्ले होने वाला है चीन और बैसर बहुत ही थिक देखने को मिल रहा है और यह जॉमी मी-A3 फुल एजडी प्लस के रिजलेशन की साथ नहीं आया था पर इस फोन के अंदर फुल एजडी प्लस के रिजलेशन सूपर एमोलेट पैनल इंडिस्पल फिंगर प्रेंट स्कानर भी कंटीनु देखने को मिलेगा लेट्स मुव तो कैमरा यहां पर कंफर्म हिस फोन के अंदर क्वार्ट कैमरा सेटप मिलेगा एंड इस बाप सारे इंप्रूब्मेंट्स है कैमरा में यहां पर हम लोग को 108 मेगा पिक्सल का न्यू सैंसर मिलने वाला है जो काफी अमीजिंग सैंसर है साइड इस फोन के अंदर सुनी का सैंसर मिल जाए या फिस सैंसम है थोड़ा सा कन्फीजन है पर यहां पर सकेंड सेंसर अल्टर वाइड एंगल लें सेक्शन मेग टेलिफोटो लेंज 8 मेगा पिक्सल दैप संसिंग 5 मेगा पिक्सल का मिलेगा एंड अगर हम बात करते हैं फ्रेंट सैल्फी कैमरे के बारे में तो यहां सौमी का मी एस सीरीज ना इंडिया के अंदर एक बेस्ट सैल्फी कैमरा होते हैं तो कन्फर्म इस फोन के अंदर भी सैल्फी कैमरा मिलेगा 44 मेगा पिक्सल का बैटरी जाजिंग के वारे में बात करते हैं टेकिंग विद पिंच अप्सॉल से यहां पे लेटिस्ट अपडेट्स के अगॉर्डिंग रिवील वाइस फोन के अंदर 5000 अमेज का बैटरी मिलेगा एंड चारजिंग ए 65 वाट का फ इस फोन के एकस्पेक्टेड प्राइजिंग आपर रिवील हो जुगा यह फोन इंडिया के अंडर 20,000 पी तक के प्राइस पॉइंट पर आने वाल है जामी का मी ए3 यार बैस फोन तर बैस प्राइस पॉइंट के साग्मेंट पे अभी भी भी बहा साई यूज इस इस फोन क तो इसली कंसिडर करते हैं और मेरे पास पी अल्रेड़ी है जिसको यूज करने के बात यार मज़े ही अलग साता है क्योंके इस फोन के अंडर अगर आप लोग अच्छा लगता है तो प्लीज कमेंट करके बताईए मेरोगो तो यार पैश लगता है इस टौक अंडर इस वी वीगेजन को भी इनेबल कर लीजेगा मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में